लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें पहश शुरू करने से पहले प्रोसेकूशन और डिफेंस इस बात को ध्यान में रखें कि एक स्पीडी ट्राइल है इसलिए इस अदालत के समय का ख्याल रखा जाए प्रोसेकूशन प्लीज प्रोसीड डोक्टर सिंदीखी सीदे पॉइंट पर आता हूँ आपके इतने अच्छे एलाज और इनकी इतनी स्टॉंग विलपावर के बावजूद यह चल नहीं सकते यह ज़रूरी नहीं के सिर्फ विलपावर की वज़े से पेशेंट चल पाए और यह भी ज़रूरी नहीं के आदमी चले और डॉक्टर को बताए अगर ऐसा होता तो सब से पहले मुझे पता चलता देखें और अग्यों वेरे मच्ट दर्स और यॉर अग्यों यॉर अग्यों अब मैं आदालत के सामने वह गवापेश करूंगा जो यह साबित करेगा कि अजय श्रीदर चल सकते हैं और वो है सीशेल बिल्डिंग का वाच्मेंट माधव गजानन 24 जुलाई को फिलेट नमबर 203 में जो आदमी घुशा था वो इस वक्त कोट में मौजूद है जरा ध्यान से देखो नहीं सब वो नहीं है यहां क्या बात करते हो तुम क्या वो आदमी यह नहीं है वो यह नहीं है ध्यान से देखो यह था वो हां है यह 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 थो अदमी महों तो है ध्याद में था बिदिग नहीं है थैंक यू काचन सवाप दोसो थेन्में गाजा था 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 302 आप तो 203 में गय थे सब जारा में जड़ा गोर्स से देखिए वो अजय श्रीदर जो भेस बदल में माहर है और जो भेस बदल के किसी को भी बेवकूब बना सकता है इसलिए से इसके डिपार्टमेंट में मास्टर और डिजगाइस भी कहते हैं आप भी देखिए प्लीज आपको तसलिए होगी यूर अजय श्रीदर ने अब तक जितने भी भेस बदले और जितने भेस बदल सकता है उन सब के हमने इस कैचिस बनवाए गजानन के मताबिक 24 जुलाई की रात को सीशेल बिल्दिंग के फ्लैट नमबर 203 में अजय श्रीदर को खुद अपने पाँ पर चलते हुए अंदर घुसते हुए देखा ये फ्लैट अजय की कजन संजय का है जिसका उसी रात खून हो गया था मेरा मकसद सिर्फ ये साबित करने का है कि अजय श्रीधर खुद अपने पाँ पर चलकर वहां गया था देट सॉल यॉर अनौर गजानन जी 24 जुलाई को आपने क्या इसी आदमी को देखा था अपनी बिल्दिंग के अंदर जाते हुए मैडम मैं सेक्रोर्टी गार्ड हूँ एक बार जिसका चेहरा देख लूँ कभी नहीं बूलता ये वही आदमी है जो 24 तारी को हाथ में छड़ी लिये हुए बिल्दिंग में आये था आप एक बार पूछे हजार बार मैं तो वही जवाब दूँगा ना जिसे ये बतारे की अजय है वो असल में संजय वर्मा है अब इनकी बात माने तो संजय वर्मा 24 जुलाई को अपना ही हुलिया बदल के अपनी ही बिल्डिंग में क्यों गया आप यह देख लीचेने एक बार निगम साब प्लीज कर्फ्यूज मत होएं अब्जेक्शन यौरा ना यह क्या मज़ाक है यह तो एडवांस टेक्नलोजी का साहरे लेके गवा को भर्गलाने की कोशिश है नो यौरानर प्रोसेक्शन टेक्नलोजी का उल्टा सीधा इस्तमाल करके अदालत तो गुम्रा करने की कोशिश कर रहा है ओड़र ओड़र यौरानर मैं गवा पेश करना चाहूंगे जो इस केस के इंवेस्टिकेशन आफिसर है मिस्टर विने पतनायक मिस्टर विने पतनायक क्या यह सच है कि कमिश्टर साब ने आपसी केस वापस लेके सीनिय इंस्पेक्टर डिसूजा को दिया था जया यह सच है क्या यह भी सच है कि कमिश्टर के मना करने के बाद भी आपने इस केस पे काम बंद नहीं किया कमिश्टर साब के मना करने के बाद मेरे पास काम करने के लिए कुछ बचता नहीं है कियो? आप मेडिया को फोन कर सकते थें? कमिषasm पर प्रेशर डाल सकते थें, नहीं? नहीं यह ओनर यह रहे इंके फोन बिल्ज की डीटेज्स जिस दिन ये केस देस उसी रात उनोंने थ्री टीवी को फोन किया और एक इंक््वारी कमिटी बण वाएं और फिर खुद ये कमीटी के इंचार्ज बन गए आप मिस्ते अजेश्रीधर को कब से जानते हैं? बहुत सालों से और आपके दुश्मन ही कितनी पुरान है? मेरे कोई दुश्मन ही नहीं है वो हमेशा से मेरे दोस्त है आज भी मेरे दोस्त है, मेरे लिए इतने अच्छे दोस्त है कि आप से इनकी तरक्की देखी नहीं गए आप दोनोंने हमेशा एक सी मेहनत की पर क्रेडिट मिला हर बार आपके दोस्त अजेश्रीधर को आप दोनोंने मुझरिमों को एक साथ पकड़ा पर मीडिया हाइप मिली अजेश्रीधर को अपनी ड्यूटी पूरी करने के लिए आप दोनोंने कभी अपनी जान के परवा नहीं की पर मेडिल के लिए रेक्मेंडेशन हुआ अजेश्रीधर का और मैं कभी मीडिया सभी नहीं रहा हूँ ये बात आप अच्छी तरह जानती हैं मंगर ये नहीं जानती थी कि आप अजेश्रीधर से इतना जलते हैं आप हमेशा मौका ढूंडते थे अजेश्रीधर को नीचा दिखाने के लिए और जैसे ही आपको एसा मौका मिला आपने मौके का फाइदा उठा के अजेश्रीधर को फ्रेम किया तूमको लगता है मैसा कर सकता हूँ Excuse me, let me finish your honor your honor he's not letting me finish Can the defense I have not finished what you're saying your honor I have not finished can the defense..." Your honor he's not letting deepCu Can I have order in my court please I will not tolerate misbehavior Yes you may proceed Your Honor, पूरा मीडिया, पूरा डिपार्टमेंट ये जानता है कि अजय और विनय की बीच दिफरेंसेज थे आप अपना पॉइंट प्रूव करने के लिए खलाश शब का इस्तेमाल कर रही है हमारे बीच में ऐसे कोई दिफरेंसेज नहीं थे, सच He has been a hot-headed and impulsive officer फुलिशी टेरिंग आयमस से, जिस बात को मैंने कभी अप्रूव नहीं किया है और इसी वज़े से इंको गोली लगी है इसको अगर आपने फ्रेंस कहना चाती है, आप आपने फ्रेंस कहलेजिए, मुझे कोई फर्क नहीं बढ़ता क्या कहा आपने? Hot-headed or impulsive? Your Honor, अगर आजे सच मच hot-headed or impulsive है, तो यह cold-blooded or premeditated murder कभी करे नहीं सकते हैं तिर तो वो गुसे में आपके उसी वग्त तन दोनों को मार देते हैं करें Thank you Mr. Putnack That's all Your Honor All Your Honor लगाओ, लगाओ, खाना लगाओ खाना लगाओ, तुम्ही खाओ हाँ में तु बुक नी है आप खाव लीजी दादा, सुभभी अपने लँच नहीं किया था लँच तुम्हाओ, तुम्हें खाने की बहुँच जरूवत है तुम्हें काम करना है कोट में जाना है, बहस करनी है, केस लड़ने है, गलत को सही साबित करने के लिए लड़ने है, भाई को जलील करना है, उसको गलत साबित करना है, तुम खाओ दादा, ये केस में किसी को घलत साबित करने के लिए नहीं, सिर्फ आजे को सही साबित करने के लिए लड़ेई हूँ मुझे लगता है बहुत स्ट्रेस्ट हो, आप खाना खाके जल्दी सो जाईए हाँ मैं सोँगा, अराम सोँगा, बहुत दिनों तक सोँगा, चीज दिन में घलत को, घलत साबित कर दूगा उस दिन सोँगा फिर तो दादा आपको बहुत दिन जागना पड़ेगा इस आदमी को पहचानते हो येस ये बता हो है कितने की? पाच पेटी लेकिन अजय भाई ये ने तो कहता, चार लाग हो और अजय? नहीं वो, एंथरी ने कहता कि चार लाग लगेंगे और अब तुम पांच लाग बूल रहे हो अजय साब का नाम सुनते ही अप उनको डाउट हुआ तो अप उनने इसके आवाज माइक्रोफोन पे सुनी अजय वो, एक लाग रूप एक्स्टा माग रहे है इस बाद से अप उनको दो बाद समझ में आई साब एक तो वो अजय साब से बात कर रहा था दूसरे, अजय साब अप उनको एंथोनी के आवाज में फोन किया और ये बात कन्फर्म करने के लिए जब अप उनने अईन्थोनी को फोन किया तो मालूम ये पड़ा कि अईन्थोनी ने तो अप उनको फोन किया ही नहीं था इस बाद से अप उनको पक्का यखिन हो गया साब कि ये फोन एंथोनी की आवाज में अजे साब को था मिस्टर डिकॉस्टा आप चार साल पहले जेल गए थे दो साल के लिए करेक्ट येस मैं आपको जेल किसने भेजा था मिस्टर डिकॉस्टा आपको जेल किसने भेजा था मिस्टर इजय ने जील जाने से पहले आपने अजय साब को धमकी दी थी? नहीं, वो जूट मत बोले, मिस्टर इकास्टा, क्योंकि कोर्प में वो दोनों लोग मौजूद है जिनके सामनी आपने धमकी दी थी? उससे मैं निकल गया होगा, मैं? आपने क्या कहा था? यही के, अपने तेरे को देख लेगा और आज मौका मिलते ही आपने देख लिया? जैसे ही इन पे मर्डर का इल्जाम लगा, आप अदालत पहुँच गया, सरकारी गवा बनके, ताकि आपना बदला ले सके क्या बात कर रहे है मेडम? मैं ठीक बात कर रही हूँ, मिसेर डिकॉस्टा यूर अनर, कितनी अजीब बात है, कि हम एक मामूली से क्रिमिनल की बात सुनने को तयार है और एक पुलीस आफिसर के सारे मेडल्स भूल रहे है दाट्स ओल, यूर अनर यूर अनर, मैं लाइटेक्शन टेस्ट चाहता हूँ, दो मिर्ट में फैसला हो जाएगा, कौन साच बोल रहा है, कौन जूट बोल रहा है क्यों, अब्जेक्शन नहीं करेंगी अन दे कांट्ररी, मैं जानती है मेरे क्लाइन सच बोल रहे है इसलिए मुझे और मेरे क्लाइन को कोई अतराज नहीं है लेट्स हाव तलाइटेक्शन टेस्ट पर्मिशन पर लाइटेक्शन टेस्ट ग्रांटेट अम रेडी प्लीज प्रोसीड क्या आप चल सकते हैं? नो क्या आपको अंशिता और संजय के अफेर के बारे में पहले इसे पता था? नो क्या आपने प्लैन करके मर्डर किया? क्या आपने प्लैन करके मर्डर किया? नो मिस्टर निगम आपने सही कहा था? दो ही मिनिट से लगा सचा और जूट जानने में